पिछली कड़ी में हमने चर्चा की थी कि 5 नवंबर 1556 को पानीपत का दूसरा युद्ध आरंभ हुआ। युद्ध आरंभ होने से पहले ही अफगान सेनापति शादी खां मसवानी की भूमिका संदिग्ध हो गई। मुल्ला बदायूनी ने लिखा है कि हेमू द्वारा स्वयं को दिल्ली धीश्वर घोषित किए जाने तथा दिल्ली से मुसलमानों का राज्य छिन जाने से अफगान दुखी थे। इसलिए उन्होंने युद्ध में उलटफेर करने का निश्चय किया। भले ही यह उलटफेर अफगानों के स्वयं के लिए भी विनाशकारी था। महाराज हेमचंद्र के पुरबिया सैनिकों ने मुगलों की सेना से ज़बरदस्त युद्ध किया तथा वे मुगल सेना के केंद्रीय भाग तक पहुँच गए। महाराज हेमचंद्र 24 लड़ाइयों का अनुभवी सेनापति था, जिनमें से 22 के परिणाम महाराज के पक्ष में आए थे। इसलिए महाराज हेमचंद्र ने मुगलों के तोपखाने की परवाह न करके शत्रु सैन्य में वो मार लगाई कि अली कुली खां शैबानी की सेना के दाएँ और बाएँ किनारों को तोड़ दिया। मुगल सेना के ये दोनों किनारे हाथियों की सेना के बल पर तोड़े गए थे। राहुल सांकृत्यायन ने लिखा है कि पोर्तुगीज से मिली तोपों का हेमू को बड़ा अभिमान था और 1500 महागजों की काली घटा छाई हुई थी। हालाँकि ये तोपें मुगलों द्वारा छीन ली गई थीं, किंतु हाथियों की बड़ी सेना अब भी हेमू की ताकत बनी हुई थी। थोड़ी ही देर में विजय तराजू के एक पलड़े में लटक गई। कहने की आवश्यकता नहीं कि यह पलड़ा महाराज हेमचंद्र के पक्ष में झुका हुआ था। हिंदू वीर उत्साह से भर गए और भरपूर हाथ चलाने लगे। मुंतखब उत तवारीख के लेखक अब्दुल कादिर बदायूनी ने लिखा है कि हेमू ने अपने समस्त हाथियों को एकत्रित करके मुगल सेना के केंद्र पर आक्रमण किया, जहाँ खाने जमा अर्थात अली कुली खां शैबानी नियुक्त था। लेकिन इस्लाम के सिपाहियों ने हेमू का तीरों से स्वागत किया। बदायूनी ने लिखा है कि इन परिस्थितियों में हेमू नंगे सिर पागल कुत्ते ने काट खाया हो, इस तरह अपनी जंग वाली चिल्लाहट करता रहा, लो और दो तथा मंत्र बोलता रहा जो उसने सीखा हुआ था। जब युद्ध भूमि में हेमू द्वारा किए जा रहे संहार की सूचना पानीपत से पाँच मील दूर पड़ाव कर रहे Beram khan को दी गई तो Beram khan अपनी बची खुची सेना को लेकर युद्ध के मैदान में पहुँचा। जिस समय वह युद्ध क्षेत्र में कूदा, उस समय मुगलों के लिए युद्ध बहुत ही नाजुक स्थिति में था।
घोड़ों पर बैठकर महाराज हेमचंद्र तक पहुँचना संभव नहीं जानकर बैराम खां और उसके विश्वसनीय अमीर घोड़ों से उतर पड़े तथा तलवारें निकालकर पैदल ही महाराज की ओर बढ़ने लगे। बैराम खां को युद्ध के मैदान में आया देखकर मुगलों का जोश दुगना हो गया। वे तक तक कर तीर, भाले और बंदूकें चलाने लगे। इतिहास गवाह है कि दुर्भाग्य और पराजय ने कभी हिंदू जाति का पीछा नहीं छोड़ा। इस सर्वत्र व्यापी दुर्भाग्य के चलते न पुरुषार्थ, न विद्या और न उद्यम कुछ भी हिंदुओं के काम नहीं आया। यही कारण था कि संपूर्ण शौर्य, पराक्रम और युद्ध कौशल के होते हुए भी न तो महाराज दाहिर सेन सिंधु के मैदान में मोहम्मद बिन कासिम को परास्त कर सके, न महाराज जयपाल पंजाब में महमूद गजनवी को परास्त कर सके, न महाराज पृथ्वीराज चौहान तराइन के मैदान में मोहम्मद गौरी को परास्त कर सके और न महाराणा सांगा खानुआ के मैदान में बाबर को परास्त कर सके। यहाँ भी भाग्य की विडंबना ने फिर से अपना इतिहास दोहराया। जब मुगल सेना में अफरा तफरी मचनी आरंभ हुई और ऐसा लगा कि महाराज हेमचंद्र को विजयश्री मिलने ही वाली है, उसी समय जाने कहाँ से एक सनसनाता हुआ तीर आया और महाराज हेमचंद्र की आँख फोड़ता हुआ निकल गया। कौन जाने महाराज हेमचंद्र के प्रारब्ध में यही लिखा था अथवा सचमुच ही भारतवर्ष की सौभाग्य लक्ष्मी सदा के लिए भारतीयों से रूठ गई थी। महाराज हेमचंद्र की आँखों के सामने अंधेरा छा गया और वह हौदे में गिर पड़ा। बदायूनी ने लिखा है कि अचानक एक मारक तीर, जिसे कोई ढाल नहीं रोक पाई, हेमू की भेंगी आँख में घुस गया और उसका भेजा उसकी खोपड़ी में से बाहर निकल आया। हेमू बेहोश हो गया। यह देखकर उसके पास की टुकड़ियाँ भाग गईं। इस्लाम के जंगजुओं ने उन काफिरों का पीछा किया और व्यापक कत्लेआम शुरू हो गया। पुरबिया वीरों ने तथा राजपूत सैनिकों ने अंत तक महाराज का साथ नहीं छोड़ा और वे युद्ध भूमि में तिल तिल कर कट मरे। महाराज के पाँच हज़ार सैनिक उसी समय मार डाले गए। डेढ़ हज़ार हाथी लूट में बैराम खां के हाथ लगे। अबुल फजल ने लिखा है कि इसी दौरान शाह अली कुली खां हेमू के हाथी के पास पहुँचा।
शाह कुली खां नहीं जानता था कि वह हेमू का हाथी है। वह तो महावत को मारकर हाथी पर कब्जा करना चाहता था। महावत ने हेमू की ओर संकेत किया। इस पर शाह कुली खां के सैनिकों ने महावत को तो बचा लिया, किंतु हेमू को उसके हाथी सहित पकड़ लिया गया। शाह कुली खां हेमू को लेकर अकबर के पास पहुँचा। अबुल फजल के विवरण से स्पष्ट है कि शाह कुली खां महावत को मारने आया था, न कि हाथी के मालिक को। किंतु महावत कायम खां ने बेहोश पड़े महाराज के साथ छल किया और उसने जानबूझकर महाराज का परिचय देकर उसे शाह अली कुली खां के हवाले कर दिया और स्वयं बच गया। मुल्ला बदायूनी ने लिखा है कि इसी दौरान शाह कुली खां महकम का हेमू के हाथी से सामना हो गया। महावत ने कहा, मुझे मत मारो, हेमू मेरे हाथी पर सवार है। इसलिए शाह कुली खां हेमू को मुगल शिविर में ले आया। ऐसा लगता है कि अफगानों द्वारा महाराज हेमचंद्र के साथ किया गया धोखा एक सोची समझी गई रणनीति का हिस्सा था। इसी कारण मुबारक खां और बहादुर खां ने महाराज हेमचंद्र का तोपखाना अली कुली खां शैबानी को सौंप दिया था। शादी खां की भूमिका संदिग्ध हो गई थी और महाराज के महावत कायम खां ने भी शाह कुली खां को हाथी के हौदे में बेहोश पड़े महाराज का परिचय देकर उसे शत्रु के हाथों सौंप दिया था। अफगानों की इस धोखाधड़ी के पीछे संभवतः अफगानों की यह मानसिकता काम कर रही थी कि भारत पर भले ही मुगलों का अधिकार हो जाए और अफगान भले ही हाशिए पर चले जाएँ, किंतु एक हिंदू राजा को दिल्ली एवं आगरा में राज्य नहीं करने दिया जाएगा। अगली कड़ी में देखिए, महाराज हेमचंद्र का सिर kabul के किले के बाहर सूली पर टांगा गया। कृपया इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एवं शेयर करें। धन्यवाद।